Hello and welcome back to TRICKS. India की Afghanistan पॉलिसी में हाल फिलहाल में शिफ्ट आया है। क्यों ये शिफ्ट आया है, क्यों ये न्यूज़ में है और क्यों इसकी इंपॉर्टेंस है, आज के इस वीडियो में इसको जानने की कोशिश करेंगे। इंडिया और Afghanistan की के रिलेशंस शुरू से फ्रेंडली रहे हैं। इंडिया काफ़ी इन्वेस्ट करता है Afghanistan में, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स कैरी करता है, लेकिन वहाँ के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में वो ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहता है। लेकिन इसका एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन रहा है टुवर्ड्स the peace process, जो Afghanistan में पीस टॉक्स चल रहे हैं। इसमें इंडिया का मानना है कि ये प्रोसेस अफगान लेड होना चाहिए, अफगान कंट्रोल्ड होना चाहिए और अफगान ओन्ड होना चाहिए। वो Taliban को तवज्जो नहीं देता, उसको इम्पोर्टेंट नहीं मानता और ना ही उसको इम्पोर्टेंट कंपोनेंट समझता है Afghanistan के पीस प्रोसेस में। लेकिन अभी कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट आई थी कि इंडिया ने Taliban के साथ कम्युनिकेशन चैनल्स ओपन किए हैं। अभी ये चैनल्स सिक्योरिटी ऑफिशियल्स के लेवल पे हो रहे हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडियन ऑफिशियल्स ने Taliban के डेप्यूटी चीफ मुल्ला बरादर से बातचीत की है। ऑफिशियल्स ने अभी उसी ग्रुप से कम्युनिकेशन शुरू की है जो कि Pakistan या फिर Iran के इन्फ्लुएंस में नहीं है। ये अभी हक्कानी नेटवर्क से बातचीत नहीं कर रहा है, क्वेत्ता सेरा से बातचीत कर रहा है। हक्कानी नेटवर्क जो है वो शुरू से इंडिया के एसेट्स को टारगेट करता आया है और वो आईएसआई इन्फ्लुएंस्ड ग्रुप है। तो इंडिया अभी बातचीत शुरू किया है Taliban के लीडर्स के साथ। इसके पहले यूएस का जो टॉक चल रहा था Taliban के साथ, उसको इंडिया ने सपोर्ट नहीं किया था और वो बहुत ही क्रिटिकल रहा है Taliban को लेकर के। फिर ये शिफ्ट क्यों आया, क्यों इंडिया ने कम्युनिकेशन शुरू किए हैं, इसको समझने के लिए हमें जानना पड़ेगा इंडिया का इंटरेस्ट Afghanistan में। मैप को देखते हैं, ये है Afghanistan और इससे सटी हुई कंट्रीज Iran, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, China, इधर Pakistan है। इंडिया का मानना है कि जो वखान कॉरिडोर है, जो कि अभी Pakistan ऑक्यूपाइड है, वो एक तरह से इंडिया के बॉर्डर को टच करता है, इसीलिए Afghanistan भी उसका एक नेबरिंग कंट्री है। प्लस Afghanistan एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे सिचुएटेड है। ज्योग्राफिकली इसका लोकेशन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये गेटवे है to the Central Asian countries, जो कि ऑयल और मिनरल रिच कंट्रीज हैं। Iran में इंडिया ने चाबहार पोर्ट डेवलप की है। चाबहार पोर्ट से डायरेक्ट एक्सेस मिलता है Afghanistan और फिर Afghanistan से हमें एक्सेस मिलता है इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, जो कि मिनरल और ऑयल रिच हैं। तो economically Afghanistan is very important for India. India ने काफ़ी प्रोजेक्ट्स यहाँ पे कैरी किए हैं, जैसे ये ट्रेड कॉरिडोर जो है जरंज दिलरम, जो कि कनेक्ट करेगा चाबहार पोर्ट को जाहिदान से, फिर जाहिदान जरंज और जरंज से दिलरम। ऑल्दो Iran ने अभी इंडिया को चाबहार ट्रेन प्रोजेक्ट से ड्रॉप कर दिया है, लेकिन फिर भी ये जो रोड कॉरिडोर बन रहा है उससे इंडिया को डायरेक्ट एक्सेस मिलता है Afghanistan में और फिर Afghanistan से rest of the Central Asian countries में। बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स कैरी किए हैं, जैसे कि Afghanistan पार्लियामेंट बनवाया है, जरंज दिलरम हाईवे जैसे अभी मैप में दिखाया, Afghanistan इंडिया फ्रेंडशिप डैम जिसका नाम है सलमा डैम, और लगभग थ्री बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा अमाउंट ऑफ मनी दूसरे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में इंडिया ने इन्वेस्ट किए हैं। साथ ही साथ hundreds of small developmental projects. तो इंडिया ने इस तरह से एक बहुत ही अच्छा गुडविल जनरेट किया है Afghanistan में by investing in developmental projects. ये जो प्रोजेक्ट्स हैं इससे इंडिया की कंपनीज को भी फायदा हुआ है, तो इसमें इंडिया का भी वेस्टेड इंटरेस्ट है। और Taliban का जो नेटवर्क है, जो कि आईएसआई इन्फ्लुएंस नेटवर्क हक्कानी वाला है, वो लगातार इन प्रोजेक्ट्स को टारगेट करता है, अटैक करता है। सिक्योरिटी इंटरेस्ट क्या है? अगर Pakistan का इन्फ्लुएंस बढ़ जाएगा Afghanistan में तो एक सोर्स ऑफ कंसर्न है, क्योंकि फिर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जो Pakistan अपने रीजन से करता है वो वहाँ पे भी एक सेफ हेवन बन जाएगा। जिहादी ग्रुप्स के रिटर्न की भी आशंका है, तो ये सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी है Afghanistan में। इंडिया का क्या पोजीशन है Afghanistan में, क्या उसकी सिचुएशन है? तो six plus two plus one का जो डायलॉग चल रहा था उसमें इंडिया को इंक्लूड नहीं किया गया था। ये six plus two plus one क्या है? ये एक ग्रुप है जिसमें Afghanistan से सटे हुई छह कंट्रीज हैं। दो कंट्रीज जिनका स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है Afghanistan में, यूएसए और रशिया, और खुद एक Afghanistan. ये छह कंट्रीज जिसे Afghanistan बॉर्डर शेयर करता है वह है China, Iran, Pakistan, Tajikistan, Turkmenistan और उज्बेकिस्तान। इसी बेसिस पे Pakistan इंडिया को इंक्लूड नहीं करने देता इस ग्रुप में, क्योंकि Pakistan का कहना है कि वही सारे लोग इसमें इंक्लूड हों जो कि Afghanistan के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। ऑल्दो जैसे बताया मैंने कि वाखान कॉरिडोर इंडिया बोलता है वो इंडिया का है और वो Afghanistan से बॉर्डर शेयर करता है, लेकिन इंडिया को एंट्री नहीं मिल पाई है। इवन जब यूएसए इंडिया को इनवाइट करना चाहता था यूएन मीटिंग में, जो यूनिफाइड अप्रोच था, उसमें भी Pakistan ने ऑब्जेक्ट किया था और इंडिया को इंक्लूड नहीं होने दिया था। तो Pakistan शुरू से ऑब्जेक्ट करता आया है और इसीलिए इंडिया का कोई मेजर से नहीं है अफगा-, Afghanistan के पीस प्रोसेस में जो पीस टॉक्स चल रहे हैं। शिफ्ट क्यों आया है पोजीशन में? अभी तक इंडिया डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से Afghanistan के दूर रहा है। शिफ्ट आने की वजह यह है कि यूएसए ने Taliban के साथ एक अग्रीमेंट साइन किया था फरवरी 2020 में to withdraw by the end of 2021। नाम था दोहा अग्रीमेंट, यानी कि 2021 के अंत तक Afghanistan से यूएसए पूरी तरह से निकल जाएगा। Biden ने अभी डिक्लेयर कर दिया कि बाय सितंबर 2021 यूएसए अपने फोर्सेस को वहां से निकाल लेगा। यूएसए के निकलने के बाद NATO के ग्रुप्स भी वहां से निकल जाएंगे, यानी कि इंडियन एसेट्स वहां पे और भी अब खतरे में आ जाएंगे। अब तक तो वहां पे यूएसए और NATO ग्रुप्स वहां पे प्रोटेक्ट कर रहे थे, लेकिन उसके बाद खतरा बढ़ जाएगा। रिस्क क्या है इससे फिर? ये जो यूएस Taliban अग्रीमेंट है उसमें एक क्लॉज ये रखा गया है कि जो Taliban ग्रुप है वो टेररिस्ट आउटफिट्स को रोकेगा, उनको पनपने नहीं देगा, लेकिन ये इम्प्लीमेंट कैसे होगा, इन्फोर्स कैसे होगा, ये क्लियर नहीं है। दूसरी बात वही है कि आईएसआई का इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है Afghanistan में। अभी पावर शेयरिंग अग्रीमेंट के तहत Afghanistan में सरकार चल रही है Ghani और अब्दुल्ला अब्दुल्ला की, लेकिन ये स्टेबल अरेंजमेंट नहीं है और लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, तो पॉलिटिकली भी Afghanistan में स्टेबिलिटी नहीं है। ऐसी स्थिति में इंडिया के पास क्या ऑप्शंस हैं? तो इंडिया के पास तीन ऑप्शंस हैं। पहला कि वो इंगेजमेंट बनाए रखे और इंगेजमेंट उन एक्टर्स से भी बनाए रखे जो कि अब Afghanistan के पीस प्रोसेस में इम्पोर्टेंस रखते हैं। अब Taliban को नकारा नहीं जा सकता, Taliban अब एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है Afghanistan के पीस टॉक्स में। दूसरा ये भी स्टेप है कि जो इंडिया इन्वेस्ट करता आया है और जो वहाँ के लोगों को ट्रेनिंग देता आया है उसको कंटिन्यू रखे और working with and through others, जो बाकी की कंट्रीज़ हैं वहाँ पे भी कंसेंसस जनरेट करने की कोशिश करें ताकि इंडिया का एक से एक ओपिनियन वहाँ पे भी सुना जाए और उसकी भी एक इम्पोर्टेंस रहे। तो इंडिया कोशिश कर सकता है कि वो कंट्रीज़ जो कि Iran और Pakistan के इन्फ्लुएंस में नहीं है उनको अपने फेवर में ला करके इंडिया को भी एक वहाँ पे एक स्टैंडिंग पोजीशन मिले। ऐसे में इंडिया ने जो पॉलिसी शिफ्ट किया है और Taliban के साथ बातचीत शुरू की है, ये एक अच्छा पोजीशन माना जा रहा है क्योंकि इंडिया के पास अब ऑप्शन नहीं है, उसको बातचीत करनी होगी, नहीं तो Pakistan का इन्फ्लुएंस और भी बढ़ता जाएगा जो इंडिया के फेवर में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। आपके क्या व्यूज़ हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, have a very nice day.